How to set OnePlus Dolby Atmos setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में डॉल्बी एटमॉस सेटिंग कैसे सेट कर सकते हैं। तो एक्चुअली दोस्तों ये जो डॉल्बी एटमॉस का सेटिंग है आपको बेसिकली देखने को मिलेगा सैमसंग के डिवाइस में, ठीक है। लेकिन दोस्तों वन प्लस के डिवाइस में भी है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से दिया हुआ है ये सेटिंग, ठीक है। तो कौन सा सेटिंग है, कैसे सेट करना है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को अंत तक देखें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना होगा डॉल्बी एटमॉस सेटिंग के लिए। तो दोस्तों वहाँ पे वन प्लस के डिवाइस में कई पर, कहीं पर भी लिखा हुआ नहीं है डॉल्बी एटमॉस सेटिंग, लेकिन यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ है, ठीक है। तो इसी के लिए वीडियो भी यहाँ पे बना रहा हूँ। तो डॉल्बी एटमॉस सेटिंग जो है दोस्तों स्पेशली सैमसंग के सारे डिवाइस में आपको आसानी से देखने को मिलेगा। तो सैमसंग के डिवाइस में है कहाँ पर, साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाइए, यहाँ पे लिखा हुआ है डायरेक्ट ऑडियो ट्यूनर, ठीक है। क्योंकि दोस्तों डॉल्बी एटमॉस का जो सेटिंग है वो भी सेम काम करते हैं, वो भी दोस्तों आपके जो ट्यून है सॉन्ग्स का, मोबाइल का, तो उसको दोस्तों काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे साउंड जो है बना देता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं scenario based enhancement, optimize the sound automatically based on your content for the possible experience. तो ये भी दोस्तों बिल्कुल ऐसा ही काम करेगा, ठीक है, जैसे डॉल्बी एटमॉस सेटिंग है। तो अगर आपको सेट करना है तो सिंपली आप इस सेटिंग को सेट कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों डायनेमिक अलग से आपको दिया हुआ है, enjoy the cinematic experience with realistic sound आपको मिल जाएगा एंड क्लियर डायलॉग्स। तो ये दोस्तों बेसिकली आपको मूवी देखने के टाइम पे सेट करना होता है, ठीक है। अभी दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है full and more nuanced sound effect make the music more powerful. तो ये जो थर्ड ऑप्शन है दोस्तों, ये जो है आपको तब काम आएगा जब आप कोई म्यूज़िक प्ले करते हैं। तो ये सारे डिवाइस के लिए काम करेगा, चाहे आप दोस्तों अपने मोबाइल पे कोई ऑनलाइन म्यूज़िक बजा रहा हो, ऑफलाइन म्यूज़िक बजा रहा हो, तो सभी चीज़ पर ये काम करेगा, ठीक है। तो डायनेमिक का ऑप्शन है, मूवी का ऑप्शन है और म्यूज़िक का ऑप्शन है। उसके बाद नीचे में अगर आप देखें तो आपको मिलेगा इक्वलाइज़र, ठीक है। यहाँ पे है ईयरफोन एडजस्टमेंट इक्वलाइज़र। तो इक्वलाइज़र दोस्तों आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों मैंने ईयरफोन प्लग नहीं किया हुआ है, ऊपर में भी देख सकते हैं, तो उसके वजह से ये जो है अभी डिसेबल रहेगा। जब ईयरफोन प्लग होगा तो ये उसी के लिए काम करेगा, ठीक है। तो ये ईयरफोन के लिए ही सेटिंग है। तो ये था दोस्तों आपके डॉल्बी एटमॉस सेटिंग, ठीक है। तो डायरेक्टली तो दोस्तों ये इनडायरेक्टली डॉल्बी एटमॉस सेटिंग है जो कि आपको वन प्लस के डिवाइस में देखने को मिल जाते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद होगा। Thanks for watching.